नमस्ते ये वर्ल्ड का सबसे एकनोमिकल रेंड वॉटर हार्वेस्टिंग सिस्टम है आप नस्दी कहिए मैं आपको और इस बारे में बताना चाहूंगा डीटेल में नस्दी कहिए और इसले निखाइए जन शक्ती फॉर जन जल शक्ती ये एक छोटी सी कोशिश है आपको बताने के लिए कि पानी बचाना हो रेंड वाटर हर्वेस्टिंग अगर आपको सोसाइटी में करना हो या इस्कूल में करना हो बहुत ही आसान है और बहुत ही कॉस्ट एफेक्टिव है कल से लोगों का करना है चो आप देख रहें इस समय यह एक ऐसो लीटर का ड्रम है जिसमें चारोत तरफ भी जिश्व के चारोत तरफ जो बारिश का पानी में अंदर डालना है तो इसके मैं आपको बताऊंगा आप ये देख सकते हैं ये चछत से आ रहा है पानी चछत का पानी इससे निकलता है और हमारा काम सिंपल है कि यहां जो ये पानी निकल रहा है यहां से इस ड्रम को हम पाइप से जोड़ दें और ये ड्रम जो है क्या करना है बहुत सिंपल है इस ड्रम क को हमें जमीन के नीचे खड़ा करके डाल देना है आप देख रहे हैं here जो हमने RWHS Rain Water Harvesting this is almost 3 feet by 3 feet का चौकोर है ऐसा ही हमें एक चौकोर बनाना है भले इस आपका पूरा सोसाइटी में सीमेंट लगा हो जगह ना हो फिर भी आप अपने यह तो बिल्डिंग वाल के एक दम नजदीक है, ऐसा नहीं करना है, हमें बिल्डिंग वाल से कम से कम 10 फीट दूर इस टाइप का इतना तीन फीट बाई तीन फीट का जगह लेके, हमें एक खड़ा बनाने है, और यह आप जो उंचाई देख रहे हैं, ड्रम का ही है, हमने 500 ल प्रम लिया है, आप इससे बड़ा भी ले सकते हैं, इससे छोटा भी ले सकते हैं, यह एक कोशिश है कि हम आपको बड़े आराम से बता सकें कि क्या कॉंसेप्ट है, किस तरीके से किया जाए, यह ओल्मोस चार फीट इसका उंचाई है, तो आप जब भी इसको लगाएंगे चार फीट आपको खड़ा करना है, तीन फीट बाई तीन फीट उपर खुला रहेगा, यह जैसी आप अंदर डाल देंगे, अंदर डालने के बाद चारो तरफ जगा बचेगा, आप यहाँ देख सकते हैं, चारो तरफ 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 जगा है, यह सब जो जगाएं हैं, यह अधर के थुरू जमीन में चला जाएगा, इस तरीके से आप सैक्रो लीटर, सैक्रो, सैक्रो लीटर आप बचा सकते हैं पानी हमारे देश के लिए, हमारे इस दुनिया के लिए, क्योंकि पीने के पानी की बहुत शौटेज है, इस पटिकुलर ड्रम में हमने एक छोटी सी अधिशनल कोशिश की है, कि हमने या धकन बना दिया है, धकन क्यों? यह आप जो धकन देखने यह एक अधिशनल कोशिश है, कि डेली बेसिस पे जब भी बारिश होगा, यह तो आपका जमीन के नीचे रहेगा, यह पूरा का पूरा डबा, लेकिन यह धकन उपर से आप खो लीटर पानी निकाल के डेली बेसिस में इस्तेमाल कर सकते हैं, जहां भी यह लगाया गया है, एक चीज़ जरूर हमने देखा है, कि आज अगर बारिश हो रही है, तो साथ दिन तक इसमें पानी रहता है, आप रेगुलर बेसिस में इस पानी को इस्तेमाल कीजे, और कीजेगा, हम आपको अगले वीडियो में इसको करके भी दिखाएंगे किस तरीके सम स्टूडेंट्स के साथ मिलके अलग-अलग स्कूल में लगा रहे हैं, पट यह मैं आपको दिखाना चाहता था, ताकि आपको एक स्फेर आइडिया हो जाए, तो आप रुकिये मत, बहु अपको आपको एको एको जाएंगे करता सक्वा झांपको जाएंगे वीडियो का जा दो, ताकिये मत, पांप сможड में लिखा णयूटि आ चाहता है